पर एबूर्ते शोड़ा शोड़ी नौज़रापको प्रधान मंस्री नेरेद रमोदेर मन के बात और उश्ठाने दिगे कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे हमारे स्वास्थकर्मियों ने अपने अथाक परिश्रम और संकल्प से एक नई मिशाल पेश की उन्होंने इनोवेशन के साथ अपने द्रण निष्चे से मानुता की सेवा का एक नया मांदर स्थापित किया उनके बारे में अंगिनत उधारण है जो बताते हैं कि कैसे उन्होंने तमाम चुनोतियों को पार करते हुए अधिक से अधिक लोगों को सुरक्षा कवज प्रदान किया हमने कई बार अख़वारों में पढ़ा है भार भी सुना है कि इस काम को करने के लिए हमारे इन लोगों ने कितनी महनत किये एक से बढ़कर एक अनेक प्रेरक उधारन हमारे सामने है मैं आज मन की बात के सुरताओं को उत्राखन के बागेशवर की एक ऐसी ही एक हेल्थ वरकर पूनम नोटियाल जी से मिलवाना चाहता हूँ साथियों ये बागेशवर उत्राखन की उस धर्ती से हैं जिस उत्राखन ने सत्प्रतिशत पहला डोज लगाने का काम पूरा कर दिया है उत्राखन सरकार भी इसके लिए अभिनदन के अधिकारी है क्योंकि बहुत दुर्गम ख्षेत्र है कठिन ख्षेत्र है वैसे ही हिमाचल ने भी ऐसी कठिनाईयों में सत्प्रतिसर डोज का काम कर लिया है मुझे बताया गया है कि पूनम जी ने अपने छेत्र के लोगों के वैक्षिनेशन के लिए दिन रात मेहनत किये है पूनम जी नमस्ते सर पर्णा पूनम जी अपने बारे में बताये जरा देश के स्रोताओं को पूनम नौटे आलो हूँ मैं उत्रखानी के बागेश्वर डिस्टिक में चामी कोईराली सेंटर में कार रहा हूँ पूनम जी मेरा सवभागय है मुझे बागेश्वर आने का अवसर मिला था पूनम जी क्या आपने अपने ख्शेत्र के सभी लोगों का वेक्सिनेशन करवा लिया है आपको किसी प्रकार की दिक्धत का भी सामना करना पड़ा गया लेकिन वहां तो पहाड़ों पर घर भी बहुत दूर दूर होते हैं तो एक दिन में कितना कर पाते थे आप सर्क किलोमेटर के साथ 10 किलोमेटर कि अजिया 1 किलोमेटर की साथ 8 जी वहाग्या करना अजिद्ध कर पूरा दीन चला जाता है तो उसमें डॉक्तर हो गए, फिर एनम हो गई, फार्मिसिस्ट हो गई, आसा हो गई, और डाटा इंट्री उपरेटर हो गई अच्छा वो डाटा इंट्री वहां connectivity मिल जाती थी या फिर बागिस्वर आने के बात करते थे अच्छा मुझे बताया गया है पुनम जी, कि आपने out of the way जाकर लोगों का ठीका लगवाया, ये क्या कलपना आई, आपके मन में विचार कैसा है और कैसे की आपने हम लोगों ने पूरी टीम ने संकब लिया था, कि हम लोग एक भी व्यक्ति छूटना ने चीए, हमारे देश से कुरोन विमारे दूर भागनी चीए अच्छा लोगों को समझाना पड़ता था? लोगों का उत्सा है अभी भी वैक्सिन लेने का? हाँ जी सर, हाँ जी, आप तो सर लोग समझ गए हैं, पश्च में बहुत दिक्कत हुए हम लोगों को, लोगों को समझाना पड़ता था कि ये जो वैक्सिन है सुरक्चित है और असरदार है, हम लोग भी लगा चुके हैं, तो हम लोग तो ठीक हैं, और हमारे श्टाप ने स हैं, और मैं जानता हूँ, ये पुरा क्षेतर कितना कठीन है, और पैदल चलना, पाड़ों पे एक पाड़ पे चाओ, पर नीचे उतरो, फिर दूसरे पाड़ पे जाओ, घर भी दूर दूर, उसके बाउजित भी है, आपने इतना बढ़िया काम किया है, अप जैसे लाखो हेल्थ फरकर्षने, उनके परिश्णम की वज़े से ही, भारत सो करोड़ वैक्षिन डोज का पड़ाव कर सका है, आज मैं सिर्फ आपका ही आभारव्यक्त नहीं कर रहा हूँ, बलकि हर उस भारतवासिक आभारव्यक्त कर रहा हूँ, जिसने सब को वैक्षिन, मुप्त वै स्वासियों, आप जानते ही हैं कि अगले रविवार 31 अक्तुबर को सरदार पटेल जी की जन्म देनती है, मन की बात के हर स्रोता की तरफ से और मेरी तरफ से मैं लोह पुरुष को नमन करता हूँ, साथियों, 31 अक्तुबर को हम राष्ट्रिय एकता दिवस के रूप में मना हम सभी का दाई तो है कि हम एकता का संदेश देने वाली किसी ने किसी गतिविदी से जरूर जुड़े, आपने देखा होगा, हाल ही में गुजरात पुलिस ने कचके लखपत किले से स्टैची ओफ यूनिटी तक भाइक रेलिग निकाली हैं, क्रिपुरा पुलिस के जवान तो एकता दिवस मनाने के लिए क्रिपुरा से स्टैची ओफ यूनिटी तक भाइक रेलिग कर रहे हैं, यानि पूरफ से चल कर पस्चिम तक देश को जोड रहे हैं, जम्मु कश्मीर पुलिस के जवान भी उरी से पठान कोर तक ऐसी ही भाइक रेलिग निकाल कर देश की ए बारे में भी मुझे पता चला है, ये बहने कश्मीर में सेना और सरकारी दप्तरों के लिए तिरंगा सिलने का काम कर रही है, ये काम देश भक्ति की भावना से भरा हुआ है, मैं इन बहनों के जजबे की सरहना करता हूँ, आपको भी भारत की एकता के लिए, भारत की पत्रता के लिए कुछ न कुछ जरूर करना चाहिए, देखिएगा आपके मन को कितनी संतुष्ठी मिलती है, शाथियों, सरदार साब कहते थे कि हम अपने एक जूट उद्यम से ही देश को नई महान उचाईयों तक पहुँचा सकते हैं, अगर हम में एकता नहीं हुई, तो हम खुद को नई नई विपनाओं में फसा देंगे, यानि राश्ट्रिय एकता है, तो उचाई हैं, विकास हैं, हम सरदार पटेल जी के जीवन से, उनके विचारों से बहुत कुछ सिख सकते हैं, देश के सुचना और प्रसाणना मंत्रा लेने भी हाली में, सरदार सहाब प एक पिक्टोरियल बायोग्राफी भी पबिश की है, मैं चाहूंगा कि हमारे सभी युवा साथी इसे जरूर पढ़ें, इससे आपको दिल्चस्प अंदाज में सरदार सहाब के बारे में जानने का आउसर मिलेगा, प्यारे देशवासियों, जीवन निरंतर प्रगति चाहत है, भवन कितने ही भव्य बन जाए, लेकिन फिर भी जीवन अधुरापन अनुभाव करता है, लेकिन जब इन में गीत, संगीत, कला, नाट्य, नुरुत्य, स्वाहित्य जुड़ जाता है, तो इनकी आभा, इनकी जीवनतता अनेक गुना बढ़ जाती है, एक प्रकार से ज जीवन को सार्थक बनना है, तो ये सब होना भी उतना ही जरूरी होता है, इसले ही कहा जाता है, कि सभी विधाये हमारे जीवन में एक कटालिस्ट का काम करती है, हमारी उर्जा बढ़ाने का काम करती है, मान और मन के अंतर मन को विक्सित करने में, हमारे अंतर मन की यात्रा क मार्ग बनाने में भी गीत संगीत और विभिन्न कलाओं की बड़ी भूमिका होती है और उनकी एक बड़ी ताकत यह होती है कि इन्हें न समय बांज सकता है न सीमा बांज सकती है और नहीं मतमतांतर बांज सकता है अमरित महौसव में भी अपनी कला संस्कृती गीत संगीत के रंग अवश्य भरने चाहिए मुझे भी आपकी तरफ से अमरित महौसव और गीत संगीत कला की इस ताकत से जुड़े देरों सुझावा रहे हैं यह सुझाव मेरे लिए बहुत मुल्यवान है मैंने इन्हें संस्क प्राले ने इतने कम समय में इन सुजावों को बड़ा घंभीरता से लिया और उस पर काम भी किया इनी में से एक सुजाव है देश भक्ति के गीतों से जुड़ी प्रतियोगी था आज हदी के लड़ाई में अलग-अलग भाषा बोली में देश भक्ति के गीतों और भजनों देश भक्ति के गीत मात्रु भासा में हो सकते हैं राष्ट भासा में हो सकते हैं और अंग्रेजिवे में लिखे जा सकते हैं लेकिन ये जरूरी है कि ये रचनाएं नए भारत की नई सोच वाली हो देश की वर्तमान सफलता से प्रहना लेकर भविश्य के लिए देश को संक जोड़ी प्रतियुक्ता करानी की है बड़ी भूमी का निभाई है 1947-48 में जब यूएन human rights का universal declaration तैयार हो रहा था तो उस declaration में लिखा जा रहा था all men are created equal लेकिन भारत के एक delegate ने इस पर आपति जताई और फिस universal declaration में लिखा गया all human beings are created equal यह बात जेंडर एक्वैलिटी की भारत की सद्यों पुरानी परंपरा के अनुरूप थी क्या आप जानते हैं कि स्रेमती हंसा महता वो डेलिगेट थी जिनकी वजह से संभव हो पाया उसी दवरान एक अन्य डेलिगेट स्रेमती लक्ष्मी मैनन ने जेंडर एक्वैलिटी के मुद्दे पर जोड़दार तरीके से अपनी बात रखी थी यहीं नहीं 1953 में स्रीमती वीजिया लक्ष्मी पंडीत युएन जनरल सम्बे की पहली महिला प्रसिडेन भी बनी थी साथियों हम उस भूमी के लोग हैं जो ये विश्वास करते हैं जो ये प्रार्थना करते हैं ओम द्यो शान्ति ही अंतिक्षम शान्ति ही पृत्वी शान्ति आपह शान्ति आउशदय शान्ति वनस्पतय शान्ति विश्वे देवा शान्ति ब्रम्व शान्ति सर्वम शान्ति शान्ति एव शान्ति सामा शान्ति रेधी ओम शान्ति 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 भारत ने सदेव विश्व शांती के लिए काम किया है हमें इस बात का गर्व है कि भारत 1950 के दसक से लगातार सयूत राष्ट शांती मीशन का हिस्सा रहा है गरीबी हटाने, क्लाइमेट चेंज और समिकों से समंदिन मुंतों के समाधान में भारत अग्रणी भूमी का निभा रहा है इसके अलावा योग और आयूश को लोकप्रिय बनाने के लिए भारत डबली एचो एनि वर्ल्ड हेल्थ और नैशनल के साथ मिलकर काम कर रहा है मार्ट 2021 में डबली ओचो ने गोश्णा की थी कि भारत में पारमपारिक चेकित्सा के लिए एक ग्लोबल सेंटर स्थापित किया जाएगा साथियों सैयुक्त राष्ट के बारे में बात करते हुए आज मुझे अटल जी के शब्द भी याद आ रहे है 1977 में उन्होंने सैयुक्त राष्ट को हिंदी में सम्मोधित कर इतिहास रख दिया था आज मैं मन की बात के सुर्टाओं को अटल जी के उस सम्मोधन का एक आउंस सुनाना चाहता हूँ सुनिए अटल जी की ओजेस्वी आवाज यहां मैं राष्टों की सत्ता और महत्ता के बारे में नहीं सोच रहा हूँ आम आदमी की परतिश्ठा और प्रगती मेरे लिए कई अधिक महत्त रखती है अंत्ता हमारी सफलताएं और असफलताएं के वले कही मात दंड से ना पी जानी चाहिए कि क्या हम पूरे मानव समाज, वस्तुता हर, नर, नारी और बालक के लिए न्याय और गरिमा की आश्वस्ति देने में प्रेत्र शीलें साथियों, अटल जी की ये बातें हमें आज भी दिसा दिखाती है इस धर्ती को एक बहतर और सुरक्षित प्रेनेक बनाने में भारत का योगदान विश्व भर के लिए बहुत बड़ी प्रेना है मेरे प्यारे देश्वासियों, अभी कुछ दिन पहले ही 21 अक्तूबर को हमने पुलिस मृत्य दिवस मनाया है पुलिस के जिन साथ्यों ने देश स्वा में अपने प्रान नोचावर किये हैं इस दिन हम उन्हें विशेश तोर पर याद करते हैं मैं आज अपने इन पुलिस कर्मियों के साथ ही उनके परिवारों को भी याद करना चाहूँगा परिवार के सैयोग और त्याग के बिना पुलिस जैसी कठिन सेवा बहुत मुश्किल है